सिवान जिले के हसनपुरा एमएच नगर थाने के करमासी गांव में बीती रात कांग्रेस के पूर्व प्रखंड अध्यक्ष के यहां इकतालीस हजार नकदी रुपए सहित पाँच लाख के गहने की लूट की घटना की गई। यह लूट नारायण पाठक पिता सूर्यदेव पाठक के घर में की गई। घटना करीब मध्य रात्रि की बताई जा रही है, जब घर के सभी सदस्य घर में ही सो रहे थे कि तभी एक दर्जन से ऊपर सशस्त्र डकैत पीछे के खिड़की से होकर घर में प्रवेश कर गए। उसके बाद सभी कमरे में सो रहे महिलाओं तथा बच्चों को दो कमरों में बंद कर तथा मकान मालिक जो बरामदे में सो रहे थे उनको भी बंद कर सभी कमरों की तलाशी कर इकतालीस हजार नकदी रुपए सहित पाँच लाख के गहने लूट कर आसानी से चलते बने। जाने के क्रम में नारायण पाठक को जान से मारने की धमकी भी दी। तत्पश्चात हो कि गृहस्वामी द्वारा थाने को दो बजे रात में सूचना दी गई। सूचना पाकर पहुंची पुलिस ने लूट की घटना के बारे में जानकारी ली। इस मामले में पीड़ित गृहस्वामी श्री पाठक ने आवेदन देकर बताया है कि डकैतों ने मेरी बड़ी बहू के कमरे में रखे अलमीरा को तोड़ लगभग दो लाख अस्सी हजार के गहने की लूट की, जबकि मेरे छोटे पुत्र के लिए विवाह की तैयारी 18 मई के लिए तिलक में गहने की खरीदारी की गई थी, जिसका भी अलमीरा तोड़ नकदी इकतालीस हजार रुपये सहित एक लाख पचहत्तर हजार के गहने की लूट की घटना को अंजाम दिया गया। घटना के बाद मुझे धमकी भी दिया गया कि कुछ बोलोगे तो जान से मार देंगे। इतना कह डकैत निकल पड़े। इस घटना के बाद पूरा परिवार दहशत में है। पुलिस आवेदन लेकर मामले की जांच कर रही है।